जय हिंद फ्रेंड्स, सिद्धार्थ भैया की इस वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। ढेर सारी शुभकामनाएं आप सभी को कि भारत Asian Games में बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है। मतलब वो गूज बम्स आ जा रहे हैं जब जब भारत कोई ना कोई मेडल लेकर आ रहा है, स्पेसिफिकली जब वो गोल्ड मेडल लेकर आ रहा है। लेकिन कल कुछ ऐसी घटना हुई जहां पर डेफिनेटली neeraj chopra ने बहुत शानदार प्रदर्शन किया और गोल्ड लेकर आए। न सिर्फ भारत गोल्ड बल्कि भारत सिल्वर भी जीता javelin throw में। लेकिन एक controversy हो गई। ये तस्वीर देख रहे हैं आप, ये तस्वीर है चाइनीज ऑफिशियल्स हैं, ये neeraj chopra से क्या बात कर रहे हैं। बेसिकली हुआ ये था, चाइनीज ऑफिशियल्स टारगेट कर रहे हैं इंडियन एथलीट को। एक बार neeraj chopra को टारगेट किया, एक बार जो सिल्वर मेडल ले आए हैं उनको टारगेट किया, और एक बार जो 100 मीटर की हर्डल रेस दौड़ी थी उनको टारगेट किया। हम तीनों को अभी दिखाएंगे इस वीडियो में, लेकिन सबसे पहले हम ये डिस्कस करना चाहते हैं कि इनके भी कोई मेंटर होंगे, जैसे कि आपका मेंटर मैं हूं। सिविल सर्विसेज के एग्जाम में अगर हमें क्रैक करना है तो मेंटरशिप की बहुत जरूरत है, गाइडेंस की बहुत जरूरत है। और आने वाले टाइम पे सात महीने की जो जर्नी है वो बहुत, बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, मजा आने वाला है। लेकिन वो मजा तभी आएगा जब एक अच्छे मेंटोर के आप साथ जाओगे। तो कमेंट सेक्शन में नीचे आप जाइए और गूगल फॉर्म को आप फिल करिएगा। चाहे आप कॉलेज से हैं या फुल टाइम तैयारी कर रहे हैं या जॉब के साथ तैयारी कर रहे हैं, तो आपको मेंटोरशिप की नीड होगी। जैसे कि अर्जुन को थी कृष्ण दी, जैसे कि आ, आ, कर्ण को थी परशुराम ने दी, जैसे कि एकलव्य को द्रोणाचार्य ने नहीं दी, जैसे कि चंद्रगुप्त मौर्य को चाणक्य ने दी। वही मेंटरशिप गूगल फॉर्म आप फिल कर सकते हैं। इसीलिए चलिए हम आगे बढ़ते हैं। आखिर ये मुद्दा क्या था? ये मुद्दा था बेसिकली neeraj chopra अपनी पहली अटेम्प्ट में, चार अटेम्प्ट वैसे तो ओवरऑल दिए जाते हैं, होते छह हैं, चार अटेम्प्ट जैसे यूपीएससी में छह होते हैं। चौथे अटेम्प्ट में इन्होंने स्वर्ण पदक हासिल किया है। लेकिन जब ये पहली बार फेंकने गए, जब पहली बार javelin फेंकने गए तो बहुत शानदार प्रदर्शन किया था, बहुत ही अच्छे 80, 86, 84 सेंटीमीटर मीटर तक गया था। लेकिन कहा यह गया कि वहां पर बेसिकली इनके मीटर के गॉज करने में प्रॉब्लम आ रही थी, तो इनको फिर से फेंकना पड़ेगा। मतलब कि इनका जो मीटर है, जो कैलकुलेट करता है कि 70 है, 80 है, कितना है मीटर, वो कैलकुलेट करना था। इन्होंने कहा कि आपको फिर से फेंकना पड़ेगा, हमारी वो है मिस्टेक हो गई है, आपको फिर से। तो सेकंड अटेम्प्ट में दिया, थर्ड अटेम्प्ट, फोर्थ अटेम्प्ट, हालांकि बन गए। लेकिन जो पहली बार इन्होंने थ्रो किया था वो डिस्टेंस बहुत ज्यादा थी, वो पिछले के तीन बार में नहीं थी। तो आप समझ सकते हैं वो मा-, मानसिक तनाव हो जाता है। एक बार जो फ्रेश आप देते हो ना तो वो उसका अलग अंदाज होता है। यूपीएससी में भी जब आप फ्रेश देते हो ना, एकदम तैयारी करके पूरी मेहनत के साथ, उसका अंदाज अलग होता है। हाँ, लेकिन सेकंड अटेम्प्ट में आपको अपनी पुरानी गलतियों का ध्यान देना पड़ता है। अच्छा, इसमें क्या हुआ था, इसमें जो, जो रनर अप थे वो भी भारतीय थे, और javelin throw में तो भारतीयों ने एक तरीके से कब्जा कर रखा है। अभी हम बताएंगे आपको neeraj chopra के बारे में। इनको कहा गया कि ये जो है इनका पैर इस लाइन से टच कर गया, लेकिन कहीं टच नहीं किया था। हमने इस वीडियो में भी आप देख सकते हैं, ये थ्रो करते वक्त इनका पैर टच कर गया था और ये चाइनीज एक तरीके से रेफरी कह सकते हैं, इन्होंने कहा कि तुम्हारा पैर टच हुआ है, लेकिन पैर कहीं टच नहीं हुआ था। जबरदस्ती इंडियंस को टारगेट किया जा रहा था, ठीक है। हालांकि इनको भी आ, कहा गया कि भाई आपका जो है सेकंड राउंड वो रद्द होगा, थर्ड अटेम्प्ट फोर्थ अटेम्प्ट आप करेंगे, फलाना ढिकना हुआ था, ठीक है। रही बात अब तक जो है आ, ये स्क्रीन आती है आपके सामने, ये है हमारा 100 मीटर हर्डल फाइनल, जो कि कूदते हैं, हर पांच मीटर के बाद एक जंप आता है, पांच मीटर के बाद जंप आता है। उसमें क्या हुआ, जो भारतीय मूल की जो हमारी जिनका नाम था कहां गए, ज्योति याराजी, ज्योति याराजी को बोला गया कि सीटी बजने से पहले ही दौड़ गई, सीटी बजने से ही पहले ही दौड़ गई, लेकिन जब रियल वीडियो सामने आई तो ये पता चला कि दौड़ी ये नहीं थी, दौड़ी तो ये थी चाइना की एथलीट, और गलत इन पर आरोप लग गया था कि भाई ये फाउल है, ये डिस्क्वालीफाई हो गई है, जबकि डिस्क्वालीफाई बाद में ये हुई थी, ये इनको आगे प्रोसेस कर दिया गया था। तो बेसिकली ये इन्होंने आ, कोई गलती नहीं की थी, सही टाइम पे ये आगे बढ़ गई थी। तो एक तो ये, तो बेसिकली भारतीयों को वहां पर टारगेट किया जा रहा है, ये मैं नहीं बोल रहा हूं, ये भी आगे मैं कुछ दिखाऊंगा उसमें पता चल जाएगा आपको। ओवरऑल अगर हम बात करें तो भारत जो है वो चौथे स्थान पर है, कहां पर, फोर्थ पोजीशन पर है ओवरऑल Asian Games 2023। इसको 2022 भी बोला जा रहा है क्योंकि पिछले साल कोविड की वजह से चाइना जो है होस्ट नहीं कर पाया था एशियन गेम, इसलिए इसको 2022-2023 बोला जा रहा है। तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। ये कहां हो रहा है भाई, ये चाइना के Hangzhou शहर में हो रहा है और 8 अक्टूबर तक चलेगा। आज 6 तारीख है और 5 तारीख 6 तारीख, तो आज लगभग आठ अक्टूबर तक चलेगा मामला। तो आप देख सकते हैं चाइना ने काफी ज्यादा गोल्ड हासिल कर लिया है, जापान उसके नीचे है, भारत 20 gold, 31 silver, 32 bronze, total तिरासी है। और यहीं पर रिपब्लिक ऑफ कोरिया 149 है और जापान 147 है, जबकि जापान का गोल्ड ज्यादा है, ठीक है। इंडिया का फोर्थ पोजीशन एक काबिल तारीफ है, बहुत ज्यादा काबिल तारीफ है। अगर गोल्ड, हम ये उम्मीद करते हैं कि और भी गोल्ड आएगा, दो दिन और बचे हैं, काफी ज्यादा अभी प्रैक्टिस होनी बाकी है, तो दो दिन और बचे हैं, लगभग गोल्ड अगर आता है तो हम थोड़े से तीसरे पायदान पे भी पहुंच सकते हैं। रिपब्लिक ऑफ कोरिया मतलब साउथ कोरिया, यहां पर यह होता है, ठीक है। इसमें क्रिकेट का भी एक है कि भाई क्रिकेट भी इंट्रोड्यूस किया गया था। क्रिकेट में भारत ने नेपाल को हराया, नेपाल बाहर हो गया। अब भारत जो है सेमीफाइनल में पहुंचने वाला, तो हमें शायद एक गोल्ड की उम्मीद भारत से, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत क्रिकेट का तो बादशाह है और उसमें डेफिनेटली हमें पता है कि भारत गोल्ड लेकर आएगा, ठीक है।
अगर हम बात करें the silver man, the golden boy of India, the golden arm of India, the golden legend of India, Neeraj Chopra Bharat के इतिहास में एक ऐसे, एकमात्र ऐसे एथलीट हैं जो कि गोल्ड के ऊपर भी अगर कुछ होता ना, डायमंड भी होता तो वो लेकर आते, लेकिन हर बार ये गोल्ड लेकर आए हैं। आप देख सकते हैं neeraj chopra का जो गोल्ड का रन है, जो वो भूख है, जो कंपटीशन है, वो क्या है। गोल्ड एट 2018 में Asian Games में ले आए, कॉमनवेल्थ गेम्स में ले आए, गोल्ड एट 2020 olympics में लेकर आए थे, सबको पता है। गोल्ड एट 2023 वर्ल्ड चैंपियनशिप में Asian Games में गोल्ड लेकर आए हैं। तो आप समझ सकते हो कि neeraj chopra की मानसिक स्थिति क्या होती है, मतलब कि कितना सेक्रीफाइस किया होगा उन्होंने, कितनी हॉलीडेज, कितने बर्थडे पार्टीज, डाइट पे, कंसंट्रेशन पे, स्टेमिना पे, तब जाके ये हासिल हुआ है मुकाम। इनको देख के भारत में जो javelin का स्तर है वो इतना ऊंचा बढ़ गया है कि अब javelin को एक अलग डायरेक्शन में देखा जाता है। अगली साल ओलंपिक होने वाला है पेरिस में, फ्रांस में ओलंपिक होने वाला है। सबकी नजर neeraj chopra पर होंगी, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ 26 साल का लड़का, मुझसे भी 4 साल छोटे हैं, 26 साल का लड़का भारत को एक नई ऊंचाई पे ले जा रहा है और भारत को चाइना में जाके गोल्ड दिलवाया। इससे बेहतर तो कुछ हो ही नहीं सकता। तो ये वीडियो एक इंफॉर्मेटिव वीडियो है और गर्व है हमें ऐसे, ऐसे, अ, नौजवान पे, ऐसे एथलीट पे जो कि भारत को एक नई ऊंचाई दे रहे हैं, गर्व होने का मौका दे रहे हैं। ठीक है, अ, इसी के साथ साथ ये हैं, अ, जापान के जो javelin जीत गए थे, तो जापान के तीसरे नंबर पे आए थे, नंबर 1 पे गोल्ड है और नंबर 2 पे भी इंडिया ही है। ठीक है, ये थी एशियन गेम की controversy. controversy ये थी कि Neeraj Chopra accuses Chinese authority of mismanagement at his game, ये controversy थी। और साथ ही में जो हमारी इंडियन फेडरेशन एथलीट जो उनकी, अ, वाइस प्रेसिडेंट हैं, senior vice president Anju Bobby George, उन्होंने भी कहा है चाइनीज जो हैं ऑफिशियल्स वो डेलिबरेटली टारगेट कर रहे हैं एथलीट्स को, और चोपड़ा जो है वो काफी डिसअपॉइंटेड हुए हैं इस चीज से। अरे भैया तुम्हारा मशीन खराब है तो हमारी थोड़ी वो है, तो मशीन खराब, मशीन ठीक कराओ, हमने तो थ्रो फेंक दिया है। सो एक तरीके से इंटेंशनली टारगेट किया गया था, हाँ, लेकिन बाद में चीजें ठीक थी, रिजल्ट भारत के फेवर में था, पॉजिटिव रहा, तो इतना हाइप नहीं हुआ था उसका, लेकिन चीजें तो हुई थी बॉस। ठीक है, चलिए अब आगे चलते हैं। एक, अ, टॉपिक से हटकर मैंने आपको एमसीक्यू दिया है, हो सकता है प्रीलिम्स में आ सकता है, तो आप ये बता दीजिएगा कि कौन सा टेंपल कौन से स्टेट में है। जैसे होयसलेश्वरा टेंपल कर्नाटका, त्र्यंबकेश्वर टेंपल मध्य प्रदेश, बृहदेश्वरा तमिलनाडु, लिंगराज कहां पर है। ये बहुत रेलेवेंट है हमारे आर्ट एंड कल्चर से भी, तो कमेंट करके आप बता सकते हैं, कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं करंट अफेयर्स में होता ही होता है। इसका कमेंट मतलब कि इसका सही जवाब जो है मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा, कमेंट सेक्शन में जाएंगे तो मेरा टेलीग्राम आपको मिल जाएगा। और सिविल सर्विसेज की तैयारी में अगर आप 2025 को अगर आप एम कर रहे हैं, 26 को एम कर रहे हैं, 27 को एम कर रहे हैं, तो ये बैच आपके लिए है, क्योंकि 3 साल की वैलिडिटी के साथ ये मैक्सिमम डिस्काउंट मिल सकता है आपको। अभी नहीं तो फिर कभी नहीं, ये सही टाइम है। और 19,000 से भी कम अमाउंट में आपको ये एनरोल कर सकते हो इस फी में जय हिंद नाम का कोड यूज करके। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।